हेलो फ्रेंद्स आपने अक्सर देखा होगा कि कई बार कई लोगों को पेट फूलने की समस्या होती है कई बार ज्यादा खाने की वज़े से होता है तो कई बार गैस की वज़े से हो जाता है जब हमारे पेट मेकप्स की या फिर ऐसी टीटी की समस्या होती है तो उसकी वज़े से पेट फूलना काफी ज्यादा हो जाता है इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे आसान से नुसके जिनसे आप अपने पेट फूलने की समस्या को ठीक कर सकते हैं दोस्तों पेट फूलने की समस्या यानि की खाने के अंदर फाइबर की कमी होना इसलिए ऐसी चीज़ों का सेवन करें जिनके अंदर फाइबर और पोटेशिंग की मादरा काफी ज्यादा हो क्योंकि ऐसी चीज़ों का सेवन करने से आपकी भूख भी मर जाती है और आपके पेट के अंदर कब्स की समस्या भी नहीं होती है जिसकी वज़े से पेट भी नहीं फूलता है अपने खाने पीने पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है बहुत ज्यादा तीखा और तेल मसाले वाला खाना आपके पेट फूलने की सबसे पहली वज़ा हो सकती है इसलिए अगर आप बहुत ज़्यादों तीका खाना खाते हैं तो उसकी मातरा को थोड़ा कम करिए या फिर उस खाने के साथ चाट या फिर दही का सेवन करिए इसी के साथ साथ लिक्विडिटी पर ज्यादा ध्यान रखिए पानी का सेवन ज्यादा से ज्यादा करिए और शूर्ट का सेवन भी ज्यादा से ज्यादा करिए अगर आपको बहुत ज्यादा पेट फूलने की समस्या है और ये सारी समस्या घरे लोग चारू से भी सही नहीं हो रही है तो आप काला नमक और अजवाइन को एक चमच की मात्रा में लेकर पानी के साथ सेवन कर सकते हैं ये पेट फूलने की समस्या और पेट दर्द दोनों की समस्या को ठीक कर देता है सो दोस्तों इन सारे आसान से तरीकों को याद रखिए ताकि आप पेट फूलने की समस्या को दूर कर सके मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए